हाल चाल उम्मीद करता हूँ सब मस्त होगे, मज़े में होगे। तो बच्चों हम आ गए हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे जिसका नाम है रोटेशनल मोशन। और बच्चों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है जेई के रेस्पेक्ट में, नीट के रेस्पेक्ट में, या आप बोर्ड के एग्जाम देते हो उसके भी रेस्पेक्ट में। तो बच्चों हम यहाँ पे बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक हर एक चीज़ कवर करेंगे, हर एक कॉन्सेप्ट को देखेंगे और उन पे जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स है जो जनरली पूछे जाते हैं उनको भी हम देखेंगे। तो एक एक कॉन्सेप्ट को बारीकी से समझेंगे और एक एक कॉन्सेप्ट पे न्यूमेरिकल भी करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब हम शुरू करते हैं। तो देखिए अब पहला जो टॉपिक है मेरा वो टॉपिक है रिजिड बॉडी। रिजिड बॉडी क्या होती है? देखो रिजिड बॉडी जानना ज-, बहुत ज़रूरी है जब हम रोटेशनल मोशन पढ़ने जा रहे हैं तो, क्योंकि पूरे रोटेशन मोशन में, रोटेशनल मोशन में हम रिजिड बॉडी से ही डील करेंगे। तो रिजिड बॉडी किसको हम बोलते हैं? If a body is said to be rigid, a body is said, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको नोट करना है, be rigid if the distance between two points do not change with time, do not change with respect to time, with respect to time. ठीक है, तो अगर दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस टाइम के रेस्पेक्ट में चेंज नहीं होता है तो वैसे बॉडी को हम क्या बोलेंगे? रिजिड बॉडी बोलेंगे। कैसे बॉडी बोलेंगे? रिजिड बॉडी बोलेंगे। उसमें अब उसकी प्रॉपर्टीज लिखेंगे। प्रॉपर्टीज क्या है रिजिड बॉडी की? जैसे कि प्रॉपर्टीज लिखो, प्रॉपर्टीज पहला वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, सेपरेशन और अप्रोच इज जीरो। दो पॉइंट्स कभी भी एक दूसरे को अप्रोच नहीं करेंगी या सेपरेट नहीं होंगी। इसका मतलब ये हुआ कि उन दोनों के बीच का डिस्टेंस हमेशा सेम रहेगा। उन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या रहेगा? हमेशा सेम रहेगा। सेकंड पॉइंट, ये था मेरा फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट देखो, velocity of one point, velocity of one point is always perpendicular to other point, perpendi-, perpendicular to the other point or to the line joining The two points. समझ में आई बात? वो मैं समझाता हूँ और अच्छे से फिगर में, ठीक है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैं फिगर बनाने के बाद लिखूंगा। देखो ये मेरी रिजिड बॉडी है कोई सपोज, ठीक है, ये मेरी रिजिड बॉडी है और उस पे है एक ये पॉइंट है जिसकी वेलोसिटी सपोज इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में है वी ए, ए पॉइंट है ये, और यहाँ पे कुछ है बी पॉइंट जिसकी वेलोसिटी है इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में क्या है वी बी, वी बी, ठीक है। अब ये इन दोनों के बीच की लाइन ज्वाइनिंग है, ये है इन दोनों के बीच की लाइन ज्वाइनिंग, क्या है ये है इन दोनों की बीच की लाइन ज्वाइनिंग, ठीक है। अब देखो, अब देखो मैं इसको थोड़ा अच्छे से क्लियरली ड्रॉ करता हूँ, क्लियरली ड्रॉ करता हूँ। ये है इन दोनों के बीच की लाइन ज्वाइनिंग, ये है, ठीक है। अब देखो ये वी ए का कंपोनेंट सपोज इस लाइन के साथ कितना एंगल बना रहा है, अल्फा, और ये वी बी का जो है ये बीटा बना रहा है। तो वी बी का इस डायरेक्शन में कंपोनेंट कितना आएगा, वी बी कॉस बीटा, और इस डायरेक्शन में कितना आएगा component sir, V B sine beta, सही चीज़ है, ठीक है। इस डायरेक्शन में इसका कंपोनेंट क्या होगा, वी ए साइन अल्फा, और इस डायरेक्शन में क्या होगा, इस डायरेक्शन में होगा V A cos alpha, V A cos alpha. अब मैंने क्या बोला, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन या velocity of approach. Velocity of approach कौन सी है, वेलोसिटी ऑफ अप्रोच है सर ये, ये वेलोसिटी दोनों क्या है, एक दूसरे के डायरेक्शन में है और एक दूसरे को क्या कर रही हैं, अप्रोच कर रही हैं। तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच और velocity of separation are is zero. तो वेलोसिटी ऑफ यहाँ पे क्या है, अप्रोच है, दूसरा वाला particle B particle A particle क्या कर रहा है, अप्रोच कर रहा है। तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या है, V A cos alpha minus V B cos beta is equal to zero. तो V A cos alpha is equal to V B cos beta. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है रिजिड बॉडी डायनेमिक्स में, ये आपको हमेशा ध्यान में रहना ही रहना चाहिए, रहना ही रहना चाहिए, ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट है कि वेलोसिटी is always perpendicular. अब क्या करो, बी को रेस्ट पे ला दो। मैं फिर से इस बॉडी को बना रहा हूँ, ध्यान से देखना, मैं फिर से इस बॉडी को बना रहा हूँ, फिर से मैं इस बॉडी को ऐसे बना लिया, ठीक है। ये था मेरा, ये था मेरा कौन सा पॉइंट, ए पॉइंट, और ये था मेरा बी पॉइंट, और ये था उन दोनों के बीच का लाइन ज्वाइनिंग, ठीक है, लाइन ज्वाइनिंग। मैंने क्या किया, ध्यान से देखो, बी को रेस्ट पे ला दिया, बी को जैसे ही रेस्ट पे लाया, बी को मैंने रेस्ट पे ला दिया, ठीक है। बी को जैसे ही रेस्ट पे लाया तो इसकी वेलोसिटी दूसरे वाले ऑब्जेक्ट को किधर मिलेगी, अपोजिट डायरेक्शन में। तो इसकी तो पहले से ही इधर थी वी ए साइन अल्फा, और ये वी बी साइन बीटा उसको जाएगा अपोजिट डायरेक्शन में, तो plus V B sine beta sine beta, ठीक है। और इसको इस डायरेक्शन में एक वेलोसिटी थी वी ए कॉस अल्फा, ठीक है। तो और ये वेलोसिटी इसको जाएगी अपोजिट डायरेक्शन में, कैसे, वी बी कॉस बीटा। तो ये और ये तो कैंसिल कर जाएँगे क्योंकि velocity of separation is equal to what, zero, और velocity of approach is equal to what, zero, ठीक है। और ये डिस्टेंस सपोज मान लो, ये डिस्टेंस था आर, ये डिस्टेंस था सपोज, ये टोटल डिस्टेंस था आर। तो omega, omega is the angular velocity. जब मैं सर्कुलर मोशन पढ़ा रहा था तो बताया था कि एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, angular velocity, omega is the angular velocity. तो ओमेगा कैसे देते हो, ओमेगा देते हैं V perpendicular by R, V perpendicular by R. तो we perpendicular कितना है, we perpendicular है sir V A sine alpha plus V B sine beta, V B sine beta upon R, distance कितना है आर, स्मॉल are. तो ये है मेरा ओमेगा, ये है क्या मेरा ओमेगा। तो ओमेगा की वैल्यू भी एकदम हमें हमेशा दिमाग में छपी होनी चाहिए कि ऐसे ओमेगा लिखते हैं। Omega is what, V perpendicular by R. Basically आपको ये ध्यान में होना जरूरी है, ये चीज़, omega is what, V perpendicular by R, omega is what, V perpendicular by R, ये हमेशा ध्यान में होनी जरूरी है। We perpendicular कैसे निकालेंगे सर, लाइन को ज्वाइन कर देंगे, पहले वाले बॉडी को रेस्ट पे लाएँगे, दूसरे वाले को उसकी वेलोसिटी दे देंगे अपोजिट डायरेक्शन में, और we perpendicular आ जाएगा, और डिवाइड कर देंगे किससे, आर से। We perpendicular क्या था, ये था मेरा we perpendicular, ये था मेरा we perpendicular, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है। तो तीसरा जो पॉइंट था, तीसरा पॉइंट यही था, तीसरा पॉइंट था ये angular velocity of one point with respect to other point, angular velocity of one point with respect to other point, point is same throughout the body. बहुत इंपॉर्टेंट है, is same throughout the body, throughout the body. समझ में आई बात? तो एंगुलर वेलोसिटी जो ये ओमेगा निकल के आई है, किसी भी दो पॉइंट के बीच की निकालो, किसी भी दो पॉइंट के बीच में निकालो, हमेशा सेम आएगी। किसी भी दो पॉइंट के बीच निकालो, मैं हिंदी में लिख दे रहा हूं, किसी भी दो पॉइंट के बीच निकालो, किसी भी दो पॉइंट के बीच निकालो, सेम रहेगी, सेम सेम रहेगी। समझ में आई बात? तो ये कॉन्सेप्ट था पूरा मेरा रिजिड बॉडी का। अब आते हैं हम काइनेटिक एनर्जी पे। काइनेटिक एनर्जी रिजिड बॉडी की कैसे लिखेंगे? तो मान लो ये था मेरा कोई रिजिड बॉडी, ऐसे था, ठीक है, और ये थी मेरी एक्सिस उसकी, क्या थी, ये थी मेरी उसकी एक्सिस, ये है एक्सिस। तो एक्सिस ये है, इस एक्सिस के अबाउट क्या है, बॉडी क्या है मेरी, रोटेट कर रही है। इस एक्सिस के अबाउट बॉडी क्या है, रोटेट कर रही है, ओमेगा से, सपोज ओमेगा से रोटेट कर रही है। तो मुझे इसका काइनेटिक एनर्जी लिखना है। तो काइनेटिक एनर्जी सर कैसे लिखते हैं? काइनेटिक एनर्जी का बेसिक फॉर्मूला ही होता है sir half M V square. तो अब देखो यहाँ पे मैंने क्या लिया, एक स्मॉल मास एम लिया, स्मॉल मास एम लिया, ठीक है, एम वन इसको बोल रहा हूँ। फिर यहाँ पे एम टू लिया, एम टू लिया, ठीक है, फिर ऐसे ही मैंने यहाँ पे एम थ्री लिया। अगर मैं पूरा ऐसे छोटे-छोटे मास लेके पूरा कवर कर दिया, पूरा बॉडी को कवर कर दिया, तो मेरा क्या निकल के आ जाएगा, काइनेटिक एनर्जी निकल के आ जाएगा। तो काइनेटिक एनर्जी लिख रहा हूँ मैं, देखो kinetic energy is what, half M one V one square. इसकी वेलोसिटी सपोज यहाँ से, इसकी वेलोसिटी है यहाँ से वी वन, वी वन से रोटेट कर रही है, ये है we to और ये है we three. Perpendicular है किसके, इसके एक्सिस ऑफ रोटेशन से, ठीक है, परपेंडिकुलर है किसके, एक्सिस ऑफ रोटेशन से, और जो ये रेडियस से, ठीक है। Half M one V one square plus half M two V two square plus half M three V three square and so on, ठीक है।
तो अब देखो मैंने बताया ओमेगा क्या होता है sir, V perpendicular by R, V perpendicular by R. तो ये सपोज है आर वन, ये है are to, ये है आर थ्री, ठीक है। तो we perpendicular की वैल्यू क्या आ गई sir, omega into R, omega into R. तो काइनेटिक एनर्जी कैसे लिखेंगे, काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे sir half M one V one square, M one V one कितना है omega square R one square, V two कितना हो जाएगा half M two V two, V two कितना है omega square R two square and so on. तो काइनेटिक एनर्जी जो निकल के आई मेरी, काइनेटिक एनर्जी जो निकल के आई वो मेरी क्या आई हाफ। ध्यान से देखो एम ओमेगा स्क्वायर तो कॉमन है, ओमेगा स्क्वायर कॉमन है, ओ एम ओ, क्योंकि मैंने बताया था ओमेगा क्या है V perpendicular by R, omega is independent of two points, omega is what constant, omega is what constant. तो half M one omega square R one square, V one कैसे लिखा omega into R, V two कैसे लिखूंगा omega into R two, V, V three कैसे लिखूंगा ओमेगा इंटू आर थ्री। मैं फिर से लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, V one is equal to omega into R one, V two is equal to omega into R two, V three into is equal to omega into R three and so on. तो half omega square M one R one square plus M two R two square and so on. तो यहाँ से जो ये चीज़ है, ध्यान से देखो, ये चीज़ जो आपको दिख रही है, ये जो चीज़ दिख रही है, इसको हम बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जिसको हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको हम बोलते हैं moment of inertia, moment of inertia. तो ह-, काइनेटिक एनर्जी क्या निकल के आई मेरी, काइनेटिक एनर्जी निकल के आई half I omega square, half I omega square. Kinetic energy क्या निकल के आई मेरी, half I omega square, where I is what, where I is what, I is M one R one square plus M two R two square and so on. और कंप्लीट बॉडी का कैसे निकालेंगे, अगर कंप्लीट रिजिड बॉडी है, या तो आपको ये एग्जा-, एग्जाम में या क्वेश्चन में दिया रहेगा आई की वैल्यू, या अगर कंप्लीट बॉडी जैसे कि डिस्क हो गया, सर्कुलर रिंग हो गया, इनका आई कैसे निकालेंगे ये हम अगले आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। अगर कोई छोटा पार्टिकल मास एम का है, सिर्फ, सिर्फ मास एम का है, स्मॉल मास एम का है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे लिखेंगे, एम आर स्क्वायर से, ठीक है। तो इसको निकालने का ये तरीका हो गया। ओमेगा क्या है, where omega is what, angular एंगुलर वेलोसिटी, वेलोसिटी, ठीक है। ये हो गया मेरा काइनेटिक एनर्जी का कॉन्सेप्ट, ये था मेरा काइनेटिक एनर्जी का कॉन्सेप्ट। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, जो कि ये है, a block hangs from the string wrapped on a disc of radius 20 centimeter free to rotate about its axis which is fixed in a horizontal position. If the angular velocity of the disc is 10 radian per second at some instant, what is the speed block, speed of the block going down at that instant? देखो ये बोल रहा है कि ये एक ऐसा छोटा सा डिस्क है, ठीक है, और ये डिस्क जो है ऐसा कुछ है, ऐसा कनेक्टेड है, और इस पे से ऐसे करके एक ब्लॉक हैंग कर रहा है। ब्लॉक क्या है, हैंग कर रहा है, ये है मास एम, ठीक है। अब ये बोल रहा है इस मास एम की वेलोसिटी बताओ, अगर ये जो है रोटेट कर रहा है ओमेगा से, ओमेगा की वैल्यू कितनी है, 10 रेडियन पर सेकेंड, 10 रेडियन पर सेकेंड। अब एक चीज़ बताओ, अगर मैं ये पॉइंट लूँगा और ये पॉइंट लूँगा तो इस पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी है, v, इस पॉइंट पे वेलोसिटी है v, इस पॉइंट की वेलोसिटी है 0, ठीक है। तो इसको मेरे को वेलोसिटी देनी होगी, इस पॉइंट को वेलोसिटी अगर देनी होगी इस पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी, तो मैं इधर कितना दूंगा, 0 मीटर पर सेकेंड, क्योंकि क्यों भाई, क्योंकि इसकी वेलोसिटी 0 है। तो ओमेगा कैसे लिखूंगा, ओमेगा लिखूंगा sir v perpendicular by r, v perpendicular by r, और v perpendicular कितना है, v perpendicular निकालना है हमें, v perpendicular v है, r कितना है, रेडियस दे रखा है 20 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर मतलब 20 बाई हंड्रेड। ओमेगा कितना है, ओमेगा दे रखा है सर, ओमेगा दे रखा है कितना, 10 रेडियन पर सेकेंड, 10 रेडियन पर सेकेंड। तो ये हो गया बीस पाँच सौ, पाँच दूनी के दस, तो v आ गया मेरा 2 मीटर पर सेकेंड, v मेरा आ गया 2 मीटर पर सेकेंड। दूसरा क्वेश्चन है, if I is equal to 2 for the disc, find its kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या बताया मैंने सर, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला बताया आपने sir half I omega square. तो हाफ आई कितना है, आई है 2, आई है कितना 2, half I omega square, omega कितना है 10 रेडियन पर सेकेंड का स्क्वायर, 10, 2 से 2 गया, 10 का स्क्वायर इज 100 जूल्स, 100 जूल्स। तो इस तरीके से हमने इस पे क्वेश्चन कर लिया, हमने कॉन्सेप्ट समझ लिया कि रिजिड बॉडी क्या होता है, रिजिड बॉडी के कौन, कौन कौन से प्रॉपर्टीज़ हैं, ओमेगा कैसे लिखते हैं और काइनेटिक एनर्जी कैसे लिखते हैं। तो आने वाले लेक्चर्स में हम और सारे कॉन्सेप्ट को कवर करेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे। तब तक से एंजॉय करिए, मस्त रहिए और बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।